जगुराज जी ये बताईए कि एक सबहा आज भी हुई है यहाँ पे क्या महौल अब आपको लग रहा है कासर से बात अगरम करते हैं मुद्दो की तो दिक्कत यह है कि आप जब पिछली बार चिदाओं लड़ने से तब एक दूसरे दलने थे इस बार आप लड़ने एक दू किसानों की समश्या की बात की ती आपने किसानों कर्ज मापी की बात की बेरोजगारों को रोजगारी बता देने की बात की यह ऐसी तमम सारे मुद्दे थे इस तानी इस तरफे मुद्दे थे उन लेगों के बीच में हम जनता के बीच में भी गई थे जब सरकार बनी मानी स स्टिर्वाइंग सिंधिया जी ने मुरेना से चछी चाह उसी टरजीत कर दी उनको मुख्यमंत्री मनानी का अश्वास हंदिया कि दस महिने में किसान दस दिन में किसानों के करजे माप करेंगे नहीं तो मुख्यमंत्री बदल देंगे, क्या हुआ, बिरोजिगारों को बिरोगाजी बत्ता देने की बात की, क्या हुआ उसका, तमाम सारे मुद्दे थे, इनको लेकर जनता मुख्यमंतिरी के पास जाते थे, लेकर मुख्यमंतिरी का एक ही जवाब था, 24 गंटे हैं, 25 नहीं है, समय नहीं है, पैसा इन बातों को लेकर, हमने सिन्द्याजी से भी कहा था, कि गवाली चमल संभाग के विधायकों की विच्छा हो रही है, सारा का सेरा पैसा, चिंदबाड़ा उसके आसपास के छेत्रों में, अपनी विधायकों के छेत्रों में लगाए जा रहा है, उन्होंने भी इस मांग को रखा, लेकिन कहीं कोई ध्यान नहीं दिया गया, यह भारती जंता पार्डी में सामलित हुए, आपने देखा पिछले पांच महिने में, इस छेत्रों को कितने विकासकार मेले के हैं, विकास की स्वगाते मिली हैं, बहुत बड़े प्रोजेक्ट मिले हैं, एडिकल कॉलेज की स्वगात, यह आने बाले समय में, मिल का पत्ता साभीत होगा मराने जिले के लिए, अब इससे हट के सवाल है, हम आपके गाउं भी कहते हैं, नायक कुरा, अब आपको लगता है, इसके पीछे के, वहां क्या मतलब एसी चीज़, वहां के पानी में इसी क्या खास बाद है कि वहां से बिदायक निकलते हैं, वहां माता का अशीरवाद है, हमारी माता है मनवाई माता, वहां जो मांगा वो दिया, जिसना जो मांगा है वो दिया, और फिर हम लोग सो साल से कोई न कोई हमारे परिवार से प्रतिदी है, देश आजाद हुआ तो हमारे पहले बिदायक हमारे बाबा सोबरन सी मुझते है, उसके बाद हमारे ताउजी रहे, उसके बाद अंतराल के बाद मैं शेत्रे बिदायक बनाओं, उससे पहले गहां से ही कीरतराम सिंगी तो माता का ओसा आसीरवाद है कि जब हम जनतां की सिवा के लिए निकलते हैं तो निश्यु निश्छे। Fel जन् वहमनावा जन्तां के बीच में रहती है कोई भी प्रतिन्ति हो मैं सब्सक्राइबος सब्सक्रांद यही कहता हैं कदो कि नेता बनना ने इसा है बनती है त Hadal तरह सब नीचे से उपर निचे पूरे गॉलियर चंबल संभाग में कॉंग्रेस आप लोगों को गद्दार कहकर के कैमपेंच चला रही है आप जो तराद सभी जो तमाम लोग जो कॉंग्रेस के भाच्पा में आए यह साथी में जो तराद सिंद्यादी यह कितना बड़ा अब जे किसी को कुछ भी कहें गद्दार तो यह लोग है जो आस्वासन दिये जो बादे पूरे नहीं किये कभी दुख सुक में जनता के बीच में नहीं आई तमाम सारी बाढ़ ओला प्रिष्टी हुई कभी आई इस चेत्र के विकास की चेत्र की समाश्या हम दुख दर्द म हैं सुटे पर लोगों के बीच म आती है किहने कभी य वालीचमल संभान की सुग्याइवर नहीं के साथ हुआ था ८ात च्में जोनी सुछ्छ योईना भंड के दिया था मैं सारी स्युर्ण भूवनांस काम किये तमाम सारे प्रतिनी दियों के मकान तोड़े गए हम प्रतिनी बंती हैं जनता की सेवा के लिए चुनाव लड़ते हैं तो एक दूसरे के सामने प्रतिजंदी रहती हैं लेकिं चुनाव के बाद ऐसे विचार नहीं आने चाहिए सबीना चुना है और कोई काम गल्त हो रहा है तो गल्त है सही है तो सही है लेकिन सही को भी गल्त सावित करने का प्रयाश की आगया है मरेनहा की उपेच्चा हुई विदानसभा में हम चेह के छी परतिती लिए किसी को भी बना देते का अनुभाव वाले भी लोग थे पहली बार वाले आप बने नहीं आ गया कि अनुभाव को दर्किनार किया जा रहा है और कई ऐसे लोग जो की बहुत कम चुनाव जीते थे उन्हें मंत्री बना दिया गया था कि यूँ बनाया था है या कोई भाईवातीजा वाथ था उस सरकार में आपको लगता था कमनला जी ने अपने पुत्र मौ में मैं दो दो बारबालाओं को केबिट मंत्री आप देखेंगे आप एदल सिंगी चार बार के विदायक थे पहले मंत्री रहे आपने देखा के वी सि तमाम लचमड सिंग्जी आपके डगई राया जो चार चार बार बाले थे उनके उपेच्छा की और जो दूसरी बार बाले थे उनको सब को कैमिनेट बंती अनुबव भीहीन मंत्री मंदल था इनको काम करने की सोची नहीं थी पहली बार मंत्री बने तो विकासकार कैसे हो एक को लगता है कि यह वैक्सीन का जो मुद्दा है चुनावी रेवडी एक तरीके से काज रहता है यह काम कर जाएगी आप लोगों नहीं है प्रगिजिया चल लगी है निश्ची तुरूप पे वैक्सीन आएगी जो बीमारी महामारी है उसका पूरे बिश्व में ब्यापक प पर सोध कर रहे हमारा देश भी कर रहा है मानि मुख्यमंतिरी यह ने आज कहा है कि वैक्सीन जैसे ही आएगी हम पूरे मद्द्रदेश के लोगों को मुक्त महीं बैक्सीन लगवाएंगी तो इसमें चुनावी मुद्दा कहा है यह तो हम तो जनता की सेवा के लिए है मुर समय पर मुख्यमंतिरी के पास जाता था समयां को समश्या का समाधान नहीं हुआ है यह आपने देखा मुरेना को मेंडिकल कॉलette की मेडिकल कॉलेज नहीं दिया किसानों को करिमाभी की बात थी वेरोजगारों को नोजमानों को वेरोजगार बता सब्सक्राइब तो बैसे ही बादे करते रहे वह लोगों में घर गई है वो दिखवेश का सब्सक्राइब बीच में गर गई तर दौन अब आप से बाहर आई कि लिए कि उनको अनुबा पता पैसा एकटा करने का ऐसे लोग थे वहां कि सब लोग जानते थे उसके बाद भी ट्रांसफर पोश्टिंग द्रादा चल लए थी अरे मैं जो कहिदा हूं जो किरीजी गरीव का बच्चा है पुलिस में है उसका ट्रांसफर होना चाहिए सिच् रुप्र railroad जंता का मुझे 80 मिला और पिछली बार मी मिलाएगा पिछली वार शिर आये थे तो आपके खिलाफ सबा había किए इस बार आपके समर्थन में सभा की है आप देखना यह ढूना नहीं मिलेंगे तो यह थे रगुराज कंसाना जो उमिद्वार है भारतिय जनता पार्टी के मुरेना से शिवराज सिंग चोहांज मुख्यमंत्री उन्होंने के समर्थन में आज एक बड़ी सभावी की है मुरेना में अपनी जीत को लेके आश्वस्त है और डेड़ साल में जो कुछ भी बीती है उसको जनता के सामने रख करके ये फिलहाल अपने लिए वोट पांग रहे हैं आने वाली तीन नवंबर को जब विधान सभा उप्चुनाओं के लिए मतदान होगा गिराज रजोरिया और कैमरमन इरिशाद खान के साथ रवीश पाल सिंग मुरेना आज तक